Hello friends, welcome back to my new video. My name is Rajesh Paswan और ये जो वीडियो है ये मेरी एक वीडियो का ही एक्सटेंशन है। एक्चुअली मैंने अभी एक वीडियो करी थी, ये वाली जो आपको दिख रही होगी अभी यहाँ पर। और तो इसमें जो है एक यूपी में सनौली नाम की जगह है, वहाँ पर एक बड़ी अच्छी फाइंडिंग हुई है एक नए सिविलाइजेशन की, जो वॉरियर रेस थी और वो हड़प्पन सिविलाइजेशन के टाइम की ही है। और तो उस वीडियो में ना, जब मैं वीडियो की एडिटिंग कर रहा था तब एक बड़ा इम्पोर्टेंट सा ख्याल आया मुझे। तो मैंने सोचा यार मुझे ये वीडियो पे ना बोलना चाहिए था, आपसे शेयर करना चाहिए था, पर मैं वो जो है बोल नहीं पाया, इसलिए मैं ये वाली वीडियो जो है शूट कर रहा हूँ, छोटी सी वीडियो जिसमें मैं वो शेयर करने वाला हूँ जो मैंने तब मेरे जो ख्याल में आया था। तो हम ख्याल ये आया था मेरे दिमाग में कि बचपन से ही जब से हमने हिस्ट्री पढ़ी है, हिस्ट्री जो है वो शुरू ही हड़प्पन सिविलाइजेशन से होती है, मतलब हमको जो पढ़ाई जाती है ना, तो हड़प्पन सिविलाइजेशन की जितनी भी साइट्स आज तक डिस्कवर हुई हैं और वहाँ पर जितनी भी चीज़ें हमें मिली हैं उसमें से किसी में भी हथियार नहीं थे मिले, ठीक है। ये तो मतलब उस वीडियो में भी है, जो सी वीडियो में मैंने एक्शन दिया था वो सनौली वाली जो है ना, तो उसमें भी ये बात जो है बोली गई है कि हड़प्पन सिविलाइजेशन की किसी भी साइट पे कोई हथियार नहीं मिला है, मतलब थोड़े पीसफुल टाइप के लोग थे। अब आते हैं अंग्रेजों ने, पता नहीं वो कौन था जिसने aryan invasion theory दी थी कि मतलब जो हड़प्पन सिविलाइजेशन की ना, मतलब अभी 100% किसी को नहीं पता कि हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है ख़त्म कैसे हुई, पर एक बड़ी फेमस थ्योरी है aryan invasion theory, जिसके अकॉर्डिंग ये है कि मतलब यूरोप से I think Siberia जो है ना, वहाँ के आसपास से आर्यंस जो थे वो यहाँ आए थे और उन्होंने हड़प्पन सिविलाइजेशन को जो है ख़त्म कर दिया था, कुछ क्लैशेस हुए थे, और उन्हीं के वंशज हैं ये हम लोग, जो पूरा नॉर्थ है ना, नॉर्थ इंडिया के लोग हैं, वो माना जाता है कि नॉर्थ इंडिया के जो लोग हैं वो उन्हीं के जो है वंशज हैं, तो यानी हम एक तरह से आर्यंस हैं। पर इस थ्योरी पे बहुत सारे क्वेश्चन मार्क हैं, ठीक है। पहला जो सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है जो मुझे काफ़ी हद तक वैलिड भी लगता है, वो ये है कि जितने भी हमारी वैदिक जो लिटरेचर है, ठीक है, हमारे जितने भी पुराण हैं उनमें जितना भी हमें मतलब ज्योग्राफिकल डिस्क्रिप्शन जो मिलता है ना, वो इंडिया का ही मिलता है, ठीक है।
यूरोप का कोई डिस्क्रिप्शन उसमें नहीं है, नहीं हमारे पुराणों में, ना ही हमारे वैदिक में। तो ऐसा कैसे मतलब पॉसिबल है कि अगर हम aryan invasion theory को सही मान लें तो जो लोग यूरोप से आए थे इंडिया में और हड़प्पन सिविलाइजेशन को ख़त्म कर दिया, ठीक है, अगर हम इसको सही मान लें तो उन्होंने जो किताबें लिखी, अगर हम ये मान लें कि आर्यंस ने ही जो है ये सब वेद पुराण सब लिखे थे, तो ऐसा कैसे पॉसिबल है कि भाई उन्होंने एक बार भी यूरोप की किसी जगह का जो है मेंशन नहीं किया? मतलब अगर मैं इंडिया से सपोज करो इंडिया से अमेरिका में जाऊंगा और मैं वहाँ पर कोई किताब लिखूंगा अपने बारे में या फिर अपने कुछ नॉलेज के बारे में, तो इंडिया से जो मुझे एक्सपीरियंस हुआ है वो भी तो मैं शेयर करूंगा ना। एक बार तो ज़रूर करूंगा कि हाँ भाई इंडिया में ऐसा होता है, यहाँ ऐसा नहीं होता है। पर किसी भी हमारे वैदिक वो लिटरेचर में जो है वो मतलब मेंशन ही नहीं है यूरोप के बारे में। तो ये कैसे पॉसिबल है कि भाई अगर आर्यंस वहाँ से आए थे तो कुछ ना कुछ तो मेंशन होना चाहिए ना कि भाई वहाँ पर क्या पहाड़ हैं, क्या नदियाँ हैं, कैसी जगह है। नहीं है, सिर्फ इंडिया के बारे में है, ठीक है। मतलब जो साउथ ईस्ट एशिया है, जैसे कि इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, यहाँ की जगहों के मेंशन है, ठीक है, क्योंकि ये सारा पार्ट मतलब इसी टाइम पे सब कुछ इंडिया ही था ये। तो एक तो इससे भी होता है क्वेश्चन मार्क, ठीक है, कि अगर आर्यन वहीं से आए थे तो वैदिक लिटरेचर में वहाँ की जगहों का मेंशन क्यों नहीं है, ठीक है। इसका मतलब मेंशन नहीं है तो मतलब यहीं के लोग जो मतलब इंडियन ही थे वही गए थे वहाँ पर, क्योंकि हमारे कल्चर और हमारा आधा जो आर्किटेक्चर है, जो भी हमारा पुराना आर्किटेक्चर है, वो यूरोप वगैरह में भी थोड़ी थोड़ी जो है मिलता है, ठीक है। अभी शिवलिंग मिला था वियतनाम में, ठीक है, तो यानी यहाँ से लोग गए थे वहाँ पर, तो थोड़ी थोड़ी फाइंडिंग जो है मिलती है उस तरफ। तो यानी अब मुझे ये बताओ, इस बात को अगर हम बेस बनाएं तो क्या ज़्यादा सही है बोलना कि यहाँ के लोग वहाँ गए थे या वहाँ के लोग यहाँ आए थे? अगर वहाँ के लोग यहाँ आए थे तो किताबों में वहाँ की जगहों का मेंशन क्यों नहीं है यूरोप का, ठीक है। पहले एक तो ये क्वेश्चन मार्क है। दूसरा क्वेश्चन मार्क जो अभी मेरे दिमाग में आया कि ऐसा शायद ये थ्योरी भी पॉसिबल है, हो सकती है, वो ये है कि अगर जैसे कि उस वीडियो में बताया गया वो सिनौली वाली जिसमें मैंने एक्शन जो है दिया था कि एक मतलब एक वॉरियर रेस थी, वॉरियर सिविलाइजेशन जो थी वो हड़प्पन सिविलाइजेशन के साथ में ही एग्जिस्ट कर रही थी सेम टाइम पे। तो क्या ऐसा पॉसिबल नहीं है कि वो जो क्लैशेस हुई थी अगर हम ये मान लें कि हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है वो लड़ाई की या फिर किसी वॉर की वजह से ख़त्म हो गई थी, तो यही जो वॉरियर रेस है जो यूपी में जो हमें जिसकी फाइंडिंग मिली है sinauli में, शायद इसी सिविलाइजेशन की, ये जो वॉरियर सिविलाइजेशन है और हड़प्पन सिविलाइजेशन के बीच में कुछ क्लैशेस शायद हुए होंगे। अब क्योंकि हड़प्पन लोग पीसफुल थे, ठीक है, मतलब उनके पास कोई हथियार वगैरह नहीं थे और इनके पास हथियार थे, लड़ने की पूरी जो है कैपेबिलिटी थी, वॉरियर रेस थी, तो शायद इन्हीं ने ही पूरी हड़प्पन सिविलाइजेशन को ख़त्म कर दिया, ठीक है, क्लैशेस के दौरान। अब क्लैशेस होने के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, जिसमें से एक ये है कि हड़प्पन सिविलाइजेशन मानी जाती है मर्चेंट्स की, ठीक है, व्यापारियों की सिविलाइजेशन, ठीक है। वहाँ पर हर कोई बंदा जो है मतलब ज़्यादातर बंदे जो थे ना वो जो बिजनेस करते थे, सबके सब बिजनेसमैन थे, तो यानी उनके पास जो है पैसा, धन दौलत और रिसोर्सेज की कोई जो कमी नहीं होगी। और ये लोग थे वॉरियर रेस और बिल्कुल आमने सामने एग्जिस्ट कर रहे थे, ठीक है, पैरेलल ही थे। तो शायद अब ये वॉरियर रेस थी, इनको सिर्फ लड़ना आता है, धंधा करना आता नहीं है, तो शायद इन्होंने उन पर अटैक किया होगा, ठीक है, कि भाई उनसे कुछ जो पैसा कुछ कुछ ले लें, उनका कुछ लूट लें, ठीक है, ताकि अपने आप को मतलब थोड़ा और जो है अमीर करने के लिए। तो शायद उन्हीं क्लैशेस के दौरान धीरे धीरे हड़प्पन सिविलाइजेशन ख़त्म होगी। या फिर एक तो ये रीज़न है कि दौलत के लिए किया होगा, या फिर वो हड़प्पन सिविलाइजेशन वाला ये जो वॉरियर रेस थी वो शायद अपने आप को एक्सपैंड कर रही थी और एक्सपेंशन के चक्कर में उन्होंने जो है वो हड़प्पन सिविलाइजेशन पे अटैक कर दिया और वो ख़त्म हो गए। क्योंकि ऑब्वियसली बात है ना, एक बंदा बिल्कुल ट्रेंड है, पूरा एक वॉरियर है, दूसरा बंदे को सिर्फ बिजनेस आता है, पैसा बहुत है पर लड़ना नहीं आता, तो दोनों जब लड़ेंगे तो ये बंदा हार जाएगा ना, बिजनेसमैन। तो ऑब्वियसली बात है शायद ऐसा हुआ हो। तो यहाँ से भी aryan invasion theory पे क्वेश्चन मार्क आता है कि वो, क्योंकि aryan invasion theory का जो है मेन बेस यही है ना कि हड़प्पन सिविलाइजेशन ख़त्म तब हुई जब वहाँ से वो लोग मतलब यूरोप से आए आर्यंस, उन्होंने ख़त्म कर दिया। तो शायद ऐसा ना हुआ हो, शायद इन्हीं ने ही ख़त्म कर दिया हो, मतलब इंडिया के लोगों ने ही हड़प्पन, क्योंकि वो भी इंडियन थे, तो इंडियंस ने ही इंडियंस को थोड़ा मतलब दूसरी सिविलाइजेशन को ख़त्म कर दिया। तो शायद हम जो हैं वो इस वॉरियर रेस के ही वंशज हैं, क्योंकि वो sinauli वाली वीडियो में भी कहा गया है कि जो उनके का कल्चर है ना, ये जो वॉरियर रेस मिली है sinauli में, जो एक वॉरियर सिविलाइजेशन जो मिली है, वो मतलब उनका जो है वैदिक है थोड़ा, वो हिंदुज़म के ज़्यादा करीब है। जो आपका जो है ना हिंदुज़म, उनका कल्चर अब के हिंदुज़म से ज़्यादा करीब है। और हड़प्पन सिविलाइजेशन थोड़ी सी अलग थी, ठीक है, क्योंकि वो बिल्कुल अर्ली हिंदुज़म का फेज था। तो यहाँ से भी जो है बात को मतलब बात को जो सपोर्ट मिलता है कि ये जो sinauli में जो वॉरियर रेस थी, इन्होंने ही शायद हड़प्पन को जो ख़त्म किया होगा और हम सब उन्हीं के वंशज हैं, क्योंकि उनका कल्चर और हमारा जो हिंदुज़म का जो कल्चर है वो काफ़ी मिलता जुलता है, ठीक है, मतलब वो अभी वाले हिंदुज़म के काफ़ी क्लोज हैं। तो ये इंपॉर्टेंट बात मेरे दिमाग में आई थी। I hope मैंने आपको कंफ्यूज ना कर दिया हो। तो मैं शॉर्ट में ख़त्म करता हूँ पूरा जो भी मैंने बोला है, ताकि कि अगर किसी को मेरी वो पूरी बात समझ में ना आई हो तो ये वाली शॉर्ट वाली बातें समझ में आ जाए। तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि वो जो aryan invasion theory है उस पर क्वेश्चन मार्क आते हैं इस sinauli में जो वॉरियर सिविलाइजेशन मिली है उससे, क्योंकि शायद इन्हीं लोगों ने जो ये वॉरियर सिविलाइजेशन थी, इन्होंने ही शायद हड़प्पन पे अटैक उटैक करके उन्हें ख़त्म कर दिया, और हम शायद इसी वॉरियर रेस के वंशज हैं, क्योंकि इनका कल्चर और अभी के हिंदुज़म का जो कल्चर है वो काफ़ी मिलता है। और तो इस बात से अगर ये सही है तो फिर तो aryan invasion theory फेक है, ठीक है। वैसे भी aryan invasion theory को सभी नहीं थे मानते, सिर्फ यूरोपियंस जो थे ना, मतलब जो ब्रिटिशर्स थे और जो बाहर के लोग थे, वही थोड़ा इस पर जो है मतलब जोर पाते थे कि नहीं नहीं यही वाली थ्योरी सही है। वो शायद वो इसलिए ताकि वो दिखाना चाहते थे कि नहीं नहीं तुम इंडियन जो हो वो इतने महान हो नहीं सकते हो, तुम हमारे ही वंशज हो, हम पे रूल करने के लिए, हमारी साइकोलॉजी को चेंज करने के लिए वो शायद इसलिए जो है वो इतना सपोर्ट करते थे aryan invasion theory को, ताकि वो हमें जो है बता पाए कि तुम हमारे ही वंशज हो, ठीक है, हम सुपीरियर हैं तुमसे, ठीक है। तो ये भी एक फैक्टर हो सकता है। आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है कि जो मैं बोल रहा हूँ वो कितना सही है। मुझे लगता है कि शायद आगे जाके प्रूव हो जाए कि हड़प्पन सिविलाइजेशन को ख़त्म करने का एक रीज़न ये भी हो सकता है, sinauli वाली वॉरियर सिविलाइजेशन और हड़प्पन सिविलाइजेशन के बीच की लड़ाई, ठीक है। अगर ये प्रूफ होगी तो aryan invasion theory तो 100% फेक साबित हो जाएगी। अब मिलते हैं अपनी अगली वीडियो पे। अपने कमेंट्स मतलब अपने व्यूज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।